तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि आईफोन के दीवानों के लिए आ गई है वो घड़ी जिसका वो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे?
Yeah, boy.
क्योंकि अब Apple के लेटेस्ट प्रोडक्ट खरीदने के लिए आपको ना तो ज़्यादा इंतज़ार करना होगा और ना ही विदेश के किसी Apple Store से खरीदारी करने के लिए अपने किसी रिलेटिव्स को बोलना पड़ेगा। तो दोस्तों, नहीं समझे? अरे बॉस, अब Apple अपनी ओरिजिनल दुकान अपने ही देश में सेटअप करने जा रहा है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और वहीं देश के दो बड़े महानगर Apple Store के ठिकाने बनने वाले हैं। जी हां, Apple का पहला स्टोर देश की औद्योगिक राजधानी मुंबई में खुलेगा और वहीं दूसरे Apple Store देश की राजधानी दिल्ली में खुलने जा रहा है। वहीं मुंबई का स्टोर मंगलवार 18 अप्रैल को खुलेगा और दिल्ली का Apple Store इसी अप्रैल के 20 तारीख को खुलने वाला है। वहीं दोस्तों, इन स्टोर्स के खुलने में सबसे बढ़िया बात यह है कि भारत में Apple के स्टोर्स की शुरुआत कंपनी के सीईओ tim cook खुद कर सकते हैं।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
यानी कि कंपनी के भारत में Apple Store खोलना कोई छोटी बात नहीं है। तभी तो भाई कंपनी के प्रमुख इंसान को खुद इस स्टोर्स की ओपनिंग के लिए आना पड़ेगा। वैसे अगर tim cook आ ही रहे हैं तो ये उनका भारत में दूसरा दौरा होगा। इससे पहले वो साल 2016 में भारत आए थे। ऐसा माना जा रहा है आगामी 18 अप्रैल को tim cook मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में Apple बीकेसी में स्टोर्स की शुरुआत करेंगे। और वहीं 20 अप्रैल को tim cook साउथ दिल्ली के साकेत में स्थित एक मॉल पर अपने स्टोर्स की नई शुरुआत करेंगे। वैसे आपके दिमाग में चल रहा होगा कि एक स्टोर्स का फीता काटने के लिए ये Apple के सीईओ भारत क्यों आ रहे हैं। इसका जवाब जानने के लिए पहले आपको ये जानना जरूरी है कि भारत में Apple प्रोडक्ट के लिए काफी महत्वपूर्ण मार्केट के रूप में उभर रहा है। दोस्तों, काउंटर पॉइंट research के अनुसार भारत से आईफोन के निर्यात वॉल्यूम के हिसाब से साल दर साल पैंसठ फीसदी और वैल्यू के हिसाब से एक सौ पैंसठ फीसदी बढ़ा है। वहीं 2022 में Apple ब्रांड की हिस्सेदारी 25 परसेंट हो गई है, क्योंकि 2021 में 12 परसेंट थी। यानी आप कह सकते हैं कि इंडिया में Apple की ब्रांड की हिस्सेदारी डबल हो चुकी है। यानी कि Apple इंडिया में अपनी पकड़ को मजबूत करता जा रहा है और वहीं इंडिया में Apple आईफोन की सेल ऑल टाइम हाई पर पहुंच रही है और साथ ही यहां से आईफोन का एक्सपोर्ट भी अरबों डॉलर में पहुंच चुका है। तो जाहिर है जहां का बाजार कंपनी को अरबों डॉलर का फायदा करा रहा हो तो कंपनी के मालिक को फीता काटने तो आना ही पड़ेगा। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि इस समय कंपनी के आईफोन और बाकी प्रोडक्ट्स Apple प्रीमियम रिटेलर्स स्टोर से या फिर अन्य आउटलेट्स के जरिए बिकते हैं, लेकिन अब दिल्ली और मुंबई वाले सीधा Apple Store से अपने प्रोडक्ट को सीधा खरीद सकेंगे। अब दोस्तों, आपके जहन में एक सवाल आ रहा होगा कि Apple के जब सामान भारत में बिकते हैं तो Apple Store से अब तक क्यों नहीं खोला गया, इतना टाइम क्यों लग गया? तो आपको बता दें कि विदेशी कंपनियों के लिए भारत में कुछ स्ट्रिक्ट रूल हैं, इस कारण Apple अपना रिटेल स्टोर भारत में नहीं खोल पा रहा था। इस रूल के मुताबिक ऐसे स्टोर्स के लिए भारत में प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करना काफी जरूरी है। अब Apple अपने आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करने लगा है, इसलिए कंपनी का यहाँ स्टोर खोलने की अनुमति मिल गई है। खैर बात जो भी हो, भारत में Apple को चाहने वालों की तादाद दिनों दिन बढ़ रही है। क्या पता Apple एक दिन एंड्रॉइड फोन को भारत से पूरी तरह रिप्लेस कर दे।
क्या पता लोगों को आईफोन इतना भा जाए कि हर भारतीय के हाथों में आईफोन ही देखने को मिले। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Apple एंड्रॉयड को भारत में रिप्लेस कर पाएगा या फिर Apple प्रोडक्ट के महंगे ऊंचे दाम आम लोगों की पहुंच तक कभी नहीं पहुंच पाएंगे? तो नीचे comment बॉक्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।